हेलो दोस्तों, मैं हूं Renuka Dora. आज मैं टमाटर की चटनी लेकर आई हूं। तो दोस्तों देखिए, टमाटर ये सब जो चटनी बनाऊंगी सारा बागान का है, अपने घर के बागान का। तो देखिए बागान में कितना अच्छा टमाटर हुआ है। इस टमाटर की मैं चटनी बनाऊंगी। और यहाँ देखिए मिर्ची है, तो टमाटर भी तोड़ ली, ये हरी मिर्ची भी तोड़ ले रही हूँ। और धनिया पत्ता भी है, तो धनिया पत्ता भी मैं तोड़ लूँगी। सबको सबका एक इतना अच्छा सा मैं चटनी बनाकर आज दिखाऊंगी आपको। एकदम ताज़ी ताज़ी धनिया पत्ता है, देखिए पूरा बागान में है। तो देखिए सबको मैं प्लेट में रख दी हूँ, जो बागान से तोड़ के लाई टमाटर। ये लहसुन का जड़ है, लहसुन की पत, साग है, पत्ती है, धनिया पत्ता है, हरी मिर्ची है, सबको अच्छी तरह से धो लेना है। और ये देखिए घर के गार्डन से उगाई गई ये सारी सब्जियां हैं। धनिया है, धनिया का बीज भी है, धनिया का बीज भी हम डालेंगे इसमें। ये भी बागान से ही तोड़े हैं हम। तो देखिए कितना अच्छा अच्छा हरा हरा पूरा चटनी बनेगा, आज एकदम मज़ा आ जाएगा। तो कैसे बनाते हैं, अगर आपके पास एक लहसुन की पत्ती नहीं है तो आप लहसुन इसकी जगह पे ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम सरसों तेल में बनाएंगे। तो यहाँ कढ़ाई गरम कर रहे हैं, कढ़ाई में तेल डाल दिए हैं सरसों तेल। ये जब गर्म हो जाए तो यहाँ पे एक चम्मच हम जीरा डाल देंगे। तो जीरा जैसे कट चरचराने लगे, गर्म होने लगे, तब यहाँ पे हम तो देखिए जीरा एकदम लाल हो गया है। अब यहाँ पे हरी मिर्ची डालेंगे और जो बागान से तोड़ के लाई थी इसको मैं डाल दी इसमें। साथ में ये टमाटर डाल दूँगी, जितने टमाटर मैं लाई थी सारे टमाटर की चटनी बना रही हूँ। कम से कम सात छः सात टमाटर था और इसको मैं इस बड़े टुकड़े में काट दी। ताज़े चटनी खाने का एक अलग सा ही टेस्ट आता है, बहुत मज़ा आता है। तो चटनी बहुत टेस्टफुल बनेगी, बहुत टेस्टफुल बनी थी। तो देखिए सबको अच्छी तरह से मैं भून ले रही हूँ। अब इस जगह में आप लहसुन भी डाल सकते हैं। लहसुन अगर लहसुन की आपके पास पत्ती, लहसुन का पत्ता नहीं है तो लहसुन ही डाल सकते हैं आप इसमें। और यहाँ पे हम नमक डाल रहे हैं ताकि टमाटर गल जाए, तो स्वाद अनुसार यहाँ नमक डाले हैं। अब यहाँ पे जितने भी पत्ते थे, धनिया पत्ता और लहसुन के पत्ते और ल, ल, सबको हम अच्छी तरह से धो के छोटे छोटे टुकड़ों में काट दिए। सारा चीज़ इसमें हम डाल देंगे एक साथ। ल, और यहाँ धनिया का बीज भी है और सबको फिर हम भून लेंगे साथ में ही, टमाटर के साथ ही इसको भी हम भून लेंगे।
इसका स्मेल बहुत गजब का आ रहा है, एकदम ताज़ा ताज़ा पत्ता है। इसको जब काट रही थी इतना अच्छा महक रहा, धनिया पत्ता इतना अच्छा, एकदम इतना अच्छा सा, एकदम क्या बोले। देखिए ये अच्छी तरह से फ्राई हो गया है, भुन गया है। अब इसको हम थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसको थोड़ा सा और भूनेंगे। भूनने के बाद इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा जब हो जाएगा ये, तब हम इसको मिक्सी में पीसेंगे। तो देखिए इसको मैं अच्छी तरह से भून ली हूँ। दिख रहा है ना कितना कमाल का, कितना टेस्टी गजब का रेसिपी टमाटर की चटनी। अब यहाँ पे हम गैस को बंद कर लेंगे और इसको ठंडा होने के लिए कुछ देर तक हम इसको रख देंगे। जब ये अच्छी तरह से ठंडा हो जाए तब हम इसको मिक्सी में डाल देंगे और इसका, इसको हम पीस लेंगे। ठंडा होने के बाद ही पीसिएगा, गरम गरम बिल्कुल भी नहीं। तो चटनी रेडी है। आप चाहे तो बिना छोंक लगाए भी इसको ऐसे ही खा सकते हैं, पर हम इसमें थोड़ा छोंक लगाएंगे। देखिए चटनी बन के रेडी है। तो सबसे पहले कढ़ाई में हम थोड़ा सा तेल डालेंगे, एक चम्मच के करीब। सरसों तेल से ही बनाऊंगी। तो सरसों तेल जैसे गर्म हो जाए तो यहाँ पे हम आ, सरसों डाल दिए हैं एक चम्मच, और सूखी मिर्ची, और यहाँ पे करिया पत, करी पत्ता डाल देंगे। इससे क्या है, टेस्ट अच्छा आता है। जब ये थोड़ा सा चचड़ाने लगे, ये थोड़ा सा भुन जाए, तब हम इसे डायरेक्ट पूरा चटनी में हम डाल देंगे। तो दोस्तों कैसा लगा, अगर अच्छा लगा वीडियो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना। चैनल पर नहीं हो तो बेल आइकन के साथ प्रेस करना ताकि न्यू न्यू नोटिफिकेशन मिलते रहें, जो भी मैं वीडियो डालूँ आप तक पहुँच जाएँ। तो जितना भी छोंक है सब हम इस चटनी में डाल देंगे। तो चटनी बन के रेडी है। आप इसको चावल के साथ, इडली के साथ, डोसे के साथ, किसी के भी साथ खाए, पकौड़ी के साथ, मज़ा आ जाएगा। तो मिलते हैं फिर से न्यू वीडियो के साथ में, न्यू रेसिपी के साथ, घर के बने इंग्रेडिएंट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।